नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कवता थपलियाल आप देख रहे हैं कंस्यूमरिस के एक वक्त था जब लोग कहते थे कि उन्हें स्कूल अटेंट करने के लिए दस्सों किलोमीटर का सफर तै करना परता था कहने का मतलब ये है कि स्कूल इतने ज्यादा नहीं थे परिणाम पड़े लिखे लोग यहाँ पर कम हुआ करते थे इसलिए लेकिन आजादी के इतने सालों बाद स्कूल, कॉलेजिज और इनमें पढ़ने वालों की संखिया में जबरदस इजाफा हुआ है हर साल लाखों की संखिया में लोग डिगरी हासल करने लगे हैं लेकिन रोजगार की शेत्र में सफलता अभी भी दूर की कौरी लगती है यानि जरूरी नहीं है कि आप डिगरी हासल कर चुके हैं तो आपको नौकरी भी मिल जाए क्यों हो रहा है ऐसा क्या है इसके पीछे वज़े क्या करना चाहिए इस कमी को खत्म करने के लिए जानने के लिए सबसे पहले हम इस रिपोर्ट को देख लेते हैं एक दौर था जब अकसर प्राइविट नौकरिया जान पहचान और रेकमेंडेशन पर मिल जाया करती थी लेकिन अब सोशल मीडिया के दौर में नौकरियों के लिए एचार बकाइदा जॉब पोस्टिंग करते हैं कमपनिया कॉलेज और युनिवर्स्टी जाकर रिक्रूट्मेंट ड्राइव्ज चलाती है लेकिन उन्हें स्किल की कमी के चलते कभी-कभी निराश होना पड़ता है कमपनियों की माने तो उन्हें जिस तरह के टैलेंट की तलाश है या वो जिस तरह की उमीद कैंडिडेट से लगाती है वो उन पर खरे नहीं उतरते ऐसे में किसी को भी नौकरी देना मुश्किल होता है ऐसे में कॉलेज और युनिवर्स्टी से निकलने वाले कई युवा बेरोजगारी जहलने के लिए मजबूर होते हैं स्किल की बाद अलग-अलग रिपोर्ट्स के जरिये कई बार सामने आ चुकी है AISHE यानि All India Survey on Higher Education Report 2021 के मुताबिक पिछले पाँ साल में स्टूडेंस के एंडूल्मेंट में लगभग 12% का उचाल दिखा गया है और महिलाओं की बात करें तो महिलाओं का इंडूल्मेंट भी लगभग 19% भी बढ़ा है Education सेक्टर में जबरदस्ट ग्रोथ दिखी है आलम ये है कि Education सेक्टर भारत्य अर्थ विवस्ता के Sunrise सेक्टर में शामिल हो चुका है लेकिन फिर भी युवा जॉब के लिए तैयार नहीं हो पा रहे है इसकी एक बड़ी वजह पढ़ाई और स्किल के बीच गैप को माना जा रहा है इस गैप को भरने के लिए Academic और Theoretical Knowledge पर जोर देने वाले College और Universities अब Practical Knowledge और Industry Based Skills पर जोर दे रहे है किंद्र सरकार भी नई सिक्षा निकी के तहट Skill Development पर जोर दे रही है देखने वाली बात होगी कि शिक्षा संस्तानों के सोच में ये बदलाव रोजगार के शेत्र में कब और किस हद तक बदलाव लेकर आता है इटीनाव स्वदेश चलिए तो आज के शो में कुछ खास मुद्धे हैं जिन पर हम चर्चा करने वाले हैं युवाओं में बेरोजगारी और स्किल की कमी को दूर करने के लिए युनिवरसिटीज क्या कर सकती है कैसे कॉलेजे में दी जाने वाली डिगरी को जॉब ओरियेंटिव बनाया जाए नई शिक्षान नीती के तहट स्किल डेवलप्मेंट पर जोड दिया जा रहा है इसका असर हमें कब तक देखने को मिलेगा सिर्फ जॉब हासल करने के लिए पढ़ाई या डिगरी हासल करना कहा तक सही है तमाम मुद्दों पर बात करेंगे सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ खास पैनलिस्ट भी जुड़ गए है National Council of Educational Research and Training के फॉर्मर डिरेक्टर JS राजपूद हमारे साथ हैं और साथ ही यहाँ पर स्ट्राटिजिक अड्वाइजर और सीनियर बिजनस लीडर संजर शुरवास्तव और आइटी बॉंबे के असोशिट प्रोफेसर आश्रीश पांदे हमारे साथ चुड़ गए है आप तीनों का स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में तो सबसे पहला सवाल राजपूद जी आप ही से होगा ये बताएं कई रिपोर्ट्स यहाँ पर एंप्लॉइमेंट को लेकर और जॉब डेटा जो की अकसर हम देखते हैं कि हर तिमाही या हर मेने आते ही रहते हैं इस चीज़ बहुत आम है वो यह है कि भारत में बेरोजगारी जादा या बेरोजगारी की दर उन लोगों में जादा है जो पड़े लिखे हैं जों के पास डिगरी है क्या कारण आपको लगता है इसके पीछे देखा जा रहा है क्योंकि graduate लोगों के बीच में बेरोजगारी होना इनकी तादात में इजाफा होना अलगातार बढ़ोतरी होना कहीं ना कहीं उनके लिए मौकों की कमी को दर्शाता है कि यह पास सबसे पहले महत्मा गानी ने समझ ली तब हमारी संख्या इतनी नहीं थी हमारे पास बहुत से इतने विज्ञान के उप्लब्धिया नहीं थी कि निशातर है जब कोना करता है किसी चीज का निर्माण करता है किसी को तुझारता है तो निश्टी रूप से उसका अथ मिश्वास बढ़ जाता है और ऐसा वी जी आगे चलकर नभा Apps कर सका है इस तरह मेहींनो नहीं कोशल सीखिए, इनोवेशन सीखिए, लेकि समस्चा क्यों है, आज हम यहाँ पर क्यों हो, क्यों कि हम वही B.A.M.A. करते गए और B.A.M.A. के बात कुछ नहीं मिला तो एक और M.A. कर लिया, एक और कुछ कर लिया, हमने हमेशा उसी तरफ जालिया, अब नई सिक्षानीत में इस बात को समझा गया है, कि जब तक वेकि कोशल नहीं सिखेगा, और कोशल शीखना प्रारम कहां से होगा, वो इसकोलों से होगा, घरों से होगा, और उस घर में जो सीखा गया, उसको इसकोलों में आकर के आगे बढ़ाना, जो सबसे बड़ी बात इसके लिए आप करें, गुद्यूद्गारी नहों, वो उस देश में नहीं होगी, जहां पर लोग बच्चों की रूच्यों का अध्यन करें, और उनको उस तरफ ही सिख्षा दें, उस तरफ ही सीखने को प्रेरित करें, जिसमें उसकी रूच्यों, वो बात भी इस बार आई है, कि अगर कोई वेक तब इनोवेशन भी होंगे, नहीं नहीं खोजें भी होंगी, और वेक तिक को लगेगा, कि मैं सोयम कुछ कर सकता हूँ, मुझे दूसरों पर निर्भर करना आवश्यक नहीं है, उनी की तरफ मैं देखता रहा हूँ, कोई आकर मुझे नौकरी दे जाए, कोई काम दे जाए वो इसी नहीं हो, बहुत बड़े दश्टकोल परवदन किया हो सकता है, और आपने बहुत अच्छे बात उठाई है, बिल्कुल, तो आशीश ची अब यहां पर, देखिए, स्किल डेवलप्मेंट का अभी इल्म हो गया है, ठीक है, अब रुझान इस तरफ बढ़ रहा है, लेकिन बुनियादी तोर पर यह फर्स प्रिफरेंस नहीं था, हम सब तो अपने बच्छों को डॉक्टर इंजिनियर ही बनाना चाहते हैं, उनके स्किल्स में, उनकी रुची क्या है, वो किस शेत्रे में दिल्चसपी रखते हैं, यह तमाम बातों को माता-पिता थोड़ा स लेकिन कही ना कहीं जो इस बेरोजगारी की हम बात कर रहे हैं, यह बेरोजगारी उन नव युवकों में भी है, जो स्किल्ड ट्रेंड है, जिन्होंने एक स्पेशलाइजेशन की है, उनमें भी हम इंप्लॉइमेंट बढ़ती भी देख रहे हैं, अगैन, क्या मौके कम हैं आपने इंजिनरिंग की चर्चा की, इंजिनरिंग और मैं मैंनेजमेंट स्कूल से संबद दूं, मैं भी, इंजिनरिंग और मैंनेजमेंट दोनों में इंप्लॉइबिलिटी का भी इशू है, इंजिनरिंग का एजुकेशन लेना अलग बात है, और इंजिनरिंग की स्किल ह साथ एटिट्यूड होना और साथ में नॉलेज होना जिसको हम कॉम्पिटेंस कहते हैं वो होना एक अलग प्रशन है इंजिनिंग एजुकेशन में भी हमारे स्थिती यह है कि इस नॉलेज बिल्ड हो जाता है क्योंकि इंजिनिंग एजुकेशन या मेरेजमेंट एजुकेशन और मोस्त अधे एजुकेशन भारत में जाने प्रशन होने के लिए सिर्फ मूल और आधार भूत जो हमारा नॉलेज है उसके अलावा हमको सिस्टम्स थिंकिंग, पैटर्न रिकरिनेशन, सोशल स्किल्स, एमोशनल इंटलियेंस यही किसी को प्रफेशन में एंट्री में सपोर्ट करते हैं और उस प्रफेशन में ग्रोव करने के लिए सपोर् सब्सक्राइब और अब जो नई जो आर्थिक संद्जना हमारे सामने निकल रही है जो हम देख रहे हैं कि जीडीपी ग्रोथ होती है पर उस उस अनुपात से जैसे पहले अनुपात में एम्प्लाइमेंट ग्रोथ होता था अब वैसा नहीं होता और यह सहज ही है क्योंकि टेक्नोलोजी जो है वो स्केलिंग अप कर रही है टेक्नोलोजी आटोमेशन कर रही है और उस बज़र से जो किसी एक स्पेसिविक इंडस्ट्री में जो लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री थी वो काम हो रही है पर दूसरी नई इंडस्ट्री इस डेवलप हो रही जैसे अगर ड्रोन को अगर आप एक ड्रोन का एक्जाम्पल लें तो ड्रोन में स्टाफ की आवश्यक्ता नहीं है बड़ा ड्रोन भी है उसमें कोई human staff काम नहीं करता लेकिन उस ड्रोन की ओपरेट करने के लिए एक अलग इंडस्ट्री है और उसमें लोगों की आवश्यक्त एक बात और दूसरा स्वरोजगार करने के लिए जो आत्मविश्वास जो इसकिल चाहिए वो भी हमारी सिक्षा में अब तक नहीं आ पाया था जो की डाश्टी सिक्षानिती में जिसको एड्रेस करने के लिए बहुत बड़े बहुत अच्छे मारुदर्शन दिये गए हैं वो अब तक नहीं हुआ था और इस कारण से इस पूरी स्थिती बनी और मुझे लगता है आने वाले समय में इस स्थिती में अगर हम नई सिक्षानिती के बिंदू पर अच्छे से कारवाई करेंगे तो इस समस्था का नराकरण भी हम अपने साम में देख पाएंगे बलकुल निव एजुकेशन पॉलिसी जिस तरह से इंडूल होगी इंप्लिमेंट होगी इसके असर हम बाकी देखेंगे और जो भी बिंदू इसमें मेंशन किये गए हैं जो भी बदलाव इसमें मेंशन किये गए हैं कही ना कहीं हमें एक नए भारत की ओर लेकर तो लेकिन उस पीच संजे जी ये बताएं क्या मामला ऐसा भी है कि बहुत सारे लोग जो की highly skilled हैं उनकी परसेंटेश थोड़ी सी कम होगी उनके लाइक नौकरिया नहीं है भारत में और इसलिए कही न कहीं वो विदेश जाने की फिराख में होते हैं क्या इस तरह का भी सिनारियो है क्या उनके कैलिबर की कम नौकरी लोगों को करने में दिल्चस्पी नहीं है और इसलिए भी वो बेरोजगार या अगर फ्रीलैंसिंग या इस भी तरह के हम गिग वर्क्स जो की आज कर बहुत जादा न्यूज में है इस तरह के काम करना वो जादा पसंद कर रहे हैं जी नमस्कार कवेता जी तो आपने जो बोला उसके दो पहलू है एक जो हमारे हैं बहुत सारे ग्राजुएट्स आ रहे हैं हमारा करीब 50% आबादी जो है वो 25 साल से कम का है तो नंबर ओफ एम्प्लोईमेंट एम्प्लोईबेल यूद बहुत जादा अवलेबल हैं पर अगर आप कंपनी से बात करें तो वो बोल रहे हैं कि हमको रेडी स्किल नहीं मिल रही है तो अभी यूज किया बात कर रही है संजे जी ये रेडी स्किल में फिर किस तरह के स्किल सेट्स की बात हो रही है जी तो इसमें जैसा कि मेरे पिसले दो पैनलिस ने बोला कि आप ज जो 21 सदी की जो problem solve करने हैं वो 19 और 20 सदी के foundation पर नहीं हो सकते हैं तो जो नई चीज़ें चाहिए इसमें आपको practical skills का बहुत जादा use करना है आपको social skills इस्तेमाल करनी हैं आपको liberal arts mix करना है technology के संग आपको digital skills चाहिए क्योंकि आज जो है business का digital एक part नहीं है बल्कि हर business digital हो गया है तो आपको digital skills चाहिए आपको continuously complete traditional left brain logical thinking और right brain जो liberal thinking है इसका एक समन्वे चाहिए तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये इसका change हमें बहुत जल्दी करना है और इसी का जो दूसरी important चीज़ है वो है vocational skill और skill development जिसपे की NEP और सारी government की agencies का focus आ रहा है तो तीन अलग-अलग लोगों को एक साथ काम करना है एक तरफ industry है जिसको मालूम है कि आगे की क्या skill चाहिए एक तरफ academic है जो अभी बहुत theoretical skill पे focus है पर उसको adapt करना है और तीसरा government और skill development institutes है जो इन तीनों चीज़ को एक साथ संग में जोड के लाना है इन तीनों को एक साथ समन्वेवे काम करना है और बहुत तेज रफतार में change करने है बिल्कुल सही point आपने उठाई है लेकिन राजपो जी अब सवाल यहां पर यह है कि सरकार इसके development विभाग तो बनाया है लेकिन उसका बहुत ज्यादा असर या फाइदा होतावा नहीं दिखाए दे रहा है इसकी enrollment में कहां पर कमी रह गई है दिल्चस्पी नहीं लोग दिखा रहे हैं या लोगों को जाग रुपता नहीं है दाक्टर दियस कोधारी के सिख्षा आयोग की रिपोर्ट के आधार पर उस लोग ने कहा था कि अगले दस वर्स में दिख्ष के पच्चेस परचेस से कंडी स्कूल को हम वोकेश्ण इसकूल करते हैं उसे वोकेश्ण एज़ुक्रेशन बात कही गई थी अब बहुत अच्छे धंसे सुविचारी धंसे उन्होंने कही थी क्यों वो जानते थी जैसे जैसे हमारे हैं सिख्षा बढ़ेगी सिख्षित लोगी संक्या बढ़ेगी उतनी नौकरिया उप्रपते होंगी बेकारी आएगी उस समय हमने उस पर ध्यार नहीं दिया सरकारी तंबल से तो कहा कि हम अपिश्ष से लिखन खोल रहे है लेकिन वह आगे को नहीं भड़पाया थो पहली बार हमारा जो समाजन था वो सरकारी लोगरी के लिए विल्कु तरियार था मानस मानस से कितने कि तश्कों से उसकों तयार किया सरकारी दभी चाहिए दूसरा जो हासे काम करते थे उनको समाल दे तुतिव शणी का या तुतिव शणी का वेक्तिमाना इसलिए इवाउं की रुच नहीं हुई तो आप जो इसके डेवलेबेंट मिनिस्ट्री बनी है उसका पहला करता भी था और मैं नहीं जाता हूंनोंने कितना उसका दिर्वाद किया है कि वे उन कारणों का अध्यान करके आगे बढ़ते जिसके कारण वोपेशनल एजिपेशन की स्कीम जो 68 पॉलिसी के बाद बनी थी वो अस्वन होगे और उसके बाद हम आगे बढ़ सकते हैं आपती बात बहु जिनको कहा गया कि आप केंद्र खोले इसके लिए उन्होंने केंद्र खोले और वहां पर उन्होंने इसकिल के वजाए कि वह सेट्वेट देकर ही अपना काम पूरा कर दिया देश का यह तुरभाग है कि हमारे इंजिनिक प्राइबट इंजिनिक कॉलिजे के बच्चे निक होते हैं जो कहीं पर लग सकते हैं और फिर बहुत से कालियाज बंद हुई इसकिल्ड एवलेमेंट मिनिस्ट्री के अधिक सफ़त नहोंने का खारण समाज की वे प्रवत्तियां भी हैं वे लोग भी हैं जो ऐसी किसी वी योजना को उसके सही मार्क से विसलित कर देते हैं क् हैं जर्वत्क शर्म बंद हैं क्लिकान भी हैं क्या अहीं सक्षेम लोग है एक सब्सक्राइव उसके से दोड़ेशनेस्यों सब्सक्रा enfermeds नहींव होता है सब्सक्राइब कर जाता है क्या है यहीं हाल कोशल लेवलेमेंट का भी हुआ है इसे उस सिर्कार करना चाहिए तो आशीशी कहीं किया जरूरी हो गया है कि जन स्किल सेट की हम बात कर रहे हैं सबसे पहले तो उन्हें पहचानना बहुत जरूरी है आप लोगों को या युवकों को बच्चों को आप ट्रेनिंग तभी देंगे पता होगा कि कि स्किल की डिमांट है और किस तरह से उसमें आगे बढ़ा जाए स्ट किस तरह से डिमांड में है कौन-kौन से डिमांड में भारत में विदेश में क्या के आपके पास आ पर्चुनिटी जह है बहुत–ज़री हो जाएगा कि आप एक ग्राउंड रिपोर्ट पहले इस पर बनाए और उसकी बेसिस पर किसी भी तरह की ट्रेनिंग को डिजाइन करे ताकि यह जो फॉर्मूला आपने बनाया है जो आपने अपर्चिनिटी दी है वो जाया ना जाए अपने इसकिल के रिकगनिशन के आश्रकता है और यह डायनमिक प्रोसेस है यह आज कुछ स्किल्स इंपॉर्टेंट होती है पाथ साल बात कुछ अलग स्किल सेट इंपॉर्टेंट हो जाएगा चूंकि टेक्नोलोजी चेंज होगी बिजनेस मॉडल्स चेंज होगी और बहु उनका एक ओलंपियार्ट भी होता है तो जो रोबोटेक्स इंक्लूडिंग स्किल्स लेटेड़ टो रोबोटेक्स वरकिंग ओन लेट मशीन इन डाट होल रेंज और स्पेसिफिक स्किल्स पर कॉंपेटिशन भी क्रिएट होता है महत्तपूर्ण यह है कि जो स्किल सेट कॉलेज उन सब में भी उस उस पारे में जाब रुपता हो और उन चीज़ों को सभी एजुकेशन सिस्टम में अपने अपने इस तर पे उसको इंटिग्रेट किया जाए क्योंकि यह इस्किल डेवलप्मेंट एंप्लॉइबिलिटी जनरेशन एंप्लॉयमेंट जनरेशन ए तो इस बारे में जाब रुपता के आवश्च रकता है और इसलिए हरी प्रतेक कॉलेज को अपने करिकुलम को देखना चाहिए और उसमें यह इंटिग्रेट की जानी चाहिए चीजें कि कैसे हमारे विद्ध्यारती जो है वोकेशनल एजुकेशन भी साथ में लें अलांग मेंस्ट्रीम एजूकेशन इसके लिए एक बहुत बाड़ा महत्रपून स्टेप होगा कि किसी भी करिकुलम की डिजाइन में सिर्फ अकेडमीशन्स नहों इंडस्ट्री और अगर मालीजी पत्तकारिता है अगर आप पत्तकारिता को अगर कि अटियून ना कहें तो उसको फ्रफेशन तो जरूर कह सकते हैं तो प्रफेशनल का इन्वॉल्मेंट केरिकुलम डिजाइन में जादा होना चाहिए इंटेंस होना चाहिए रैगुलर होना चाहिए तब यह वो जो भी के एजुकेशन अगर बॉटनी के एजुकेशन दे रहे हैं अगर वी निद तो इन्वाल माइक्रोबियोजिस्ट को वर्किंग इन इंडस्ट्री सिमिनरली इन ओल फील्स प्रोफेशनल शुट बी इन्वाल्ड पॉफेशनल शुट बाहर निकलेंगे उनके पास सिर्फ नहीं नहीं होगा उनके पास हाथ से काम करने की ताकत भी होगी और उनको पता होगा कि क्या-क्या काम उनको करने हैं ताकि वह इंडस्टी में एंप्लॉयमेंट ले सकें या अपना स्वयम का काम शुरू कर सकें बिल्कुर प्राक्टिकल नॉनेज बहुत ज़्यादा जरूरी होत कि आपको रियालिटी चेक लिननी की जरूरत है जो कि प्रोफेशनल्स को कोष्ट डिजाइनिंग में अगर आप शामिल करें तो जरूरी मिल जाएगा देखिए मैं एक बाद बार बार दोहराता रहा हूं उननीसोचानवे से दोहरा रहा हूं योग जिनीवा में युनिसको की एक रिपोर्ट उतस्तुत की गई थी और वहां पर उसके अध्रक्ष ने कहा हर देश की सिक्ष्यावरस्ता की जड़ें गहराई तक उस देश की सु रूट इवर्ट इवजित्ता नए ज्यान के पृत होना चाहिए अग्लेजी में बहुत सिंपल है एजिकेशन इन इवरी कर्टी मती रूटिट टुपल्चर कमटेट टुप्रॉग्रस हमारा जो गयान के खोज का तंत्र था वह बहुत शचर था इसको इसमें किसी भी पहुंश अशक्त था ये दुनिया मानती है दुर्भाग से हम नहीं मानती है उसका देन करें लेकिन नए ग्यान के पित हमेशा प्रतिबद रहें इसको गांधी जी ने दूसरे शब्दों में का उन्होंने इसी बात को कहा कि मैं अपने घर के दर्वाजी खिड़किया खु हमेशा मस्ट्स में रखें जब करें हैं तो हम सहीदcely हां चाहेगे हमारा अपनी पौńsk और सबस्क्रस्टम संब कर सके और उसके बाद नय ग्यान की खोज में वहीं साले हमी या यान की ग्यान सबस्क्रा इस सबसे करें जो ग्यान के आधार पर सुख सुविधाएं समझ हमें मिली हुई है वो कितने ही तो उनकी तपस्चा और गोर परिश्रम के कारण मिली है हम उसका उप्योग करते हैं लेकिन हमारा करतब है कि उस रिष रिण के लिए हम उस ग्यान की संपदा का वर्धन करें हम उसे आगे बढ हो जाए तो देश के शिच्चा विस्ता बदल सकती है और निश्यत रूप से हमें देखने हमाई तरफ देखने आएंगे जैसे तक्षिला में आते थे नानुना में आते थे हम अपने आप स्वेम मेहनत करके परिश्रम करके अपनी चीजों को समझ कर ऐसे इस इस पैदा कर स जो उसके पास पहुंच जाते हैं कि उसके व्यान की जो आभा है वो प्रकाश को फैला देती है तो संजे जी मेरे पास केवल 30 सेकंड का समय है तो आखरी सवाल आप से पूछना चाहूंगी अब जो बेरोजगार है श्रक्स उनके लिए किस तरह की गाइडलाइन जा थम चाहिए दो या तीन में चीज पर एक बहुत क्लेयर आइडिया उनको ये लगाना चाहिए कि जो कल की नौकरी है अगले पास से दस साल सबसे जादा ग्रोथ किस सेक्टर में और किस तरह की जॉब में हो रही हैं दूसरा उस जॉब और सेक्टर में काम करने के लिए किस तरह कि स्किल चाहिए और उस तरह का वो वोकेशनल कोर्स जॉइन करे और तीसरी मोस्ट इंपॉर्टन चीज कि जो इंफ्रास्रक्चर बन रहा है स्किल डेवलप्मेंट वगेरा में उसको एक इंटिग्रेटेड मैनर में काम करना है जिसमें उसमें इन्नोवेशन लाब होनी चा इंप्लॉइड लोगों से एक कंटिनियूस ली एक लूप में काम कर रहा हूँ बिलकुर तो बहुत ज़रूरी है कि अगर आप देश को और देश के युवा को आगे बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं तो सबसे पहले सिस्टम को दुरूस करें और उसके साथ-साथ युव को अपने स्केल डेवलप्मेंट पर भी काम करने की ज़रूरत अब महसूस होनी चाहिए बहुत बहुत धरनेवाद आप तीनों का इस खास पेशकरश में शामिल होने के लिए मुझे भी जासत दें नमस्कार